आप देख रहे हैं हेड्लाइन्स टेली एच्टी न्यूज भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है लोकतंत्र में निर्वाचन एवं निर्वाचन प्रक्रिया का सबसे ज़्यादा महत्व है किन्तो यदि यह निर्वाचन निर्विरोध रूप से संबन हो तो इसका महत्व और भी बढ़ जाता है लोकतंत्र का ऐसा ही एक रूप इंदौर के महशुरी समाज के यूवा संगछन के मामले में सामने आया बताया जा रहा है कि यहां जिले की टीम के लिए कई यूवा साथ ही दावेदार थे किन्तो सभी यूवाओंने चुनाव नहीं करा कर निर्विरोध निर्वाचन का निर्णे लिया और उसका पड़िनाम यह रहा कि सभी युवा एक जाजम पर आए और निर्विरोध रूप से युवा समा सेवी सहज सरर एवं निस्वार्थ भाव से सेवा करने वाले संजैल लुहिया को इंदोर जिला महिश्वरी युवा संगठन का निर्विरोध अध्यक्ष चुन लिया सुमवा शाम को कोरोना गाइडलाइन का पलन करते हुए इंदोर के एमजी रोड से तेखनीची होटल में साधे समहरों की रूप में इंदोर प्रेस क्लब के अध्यक्ष अर्विन यतिवारी के मुख्या अधित्त में सभी नव निर्वाचित पदाधिकारियों का शपत वि वित्रन भी सभी नव निर्वाचित पदाधिकारियों को किया गया आश्रपत विदि समहारों में अध्यक्ष संजय लोहिया वरिष्ट उपाध्यक्ष गोविन जवर् उपाध्यक्ष श्रीकांत लड़ा कलश उपाध्यक्ष मिथुन सार्ला मंत्री मयंक मुंद्रा कोशा प्रचार मंत्री शीव महिशवरी सहसचिव निखिल मंत्री सहसचिव हर्ष असावा शांस्कृतिक मंत्री पियोष मालानी खेल मंत्री पुनेत साबु को इंदौर प्रिश्कला पध्यक्ष अर्विंदेतिवारी निशपत दिलाई। इस अवसर पर मुख्य रूप से इंदोर जिला महाश्वरी समाज के प्रचार मंत्री अजय साडा, पवनलाधा, भरत तोतला, राहुल, मान, धन्या, वरुन बाहती, मनीश कावरा भी उपस्तित थे इस सबसे बड़ी बात है, कि तमाम आगरें भी बना है, लेकिन पदादीकारी पत्का दाईल का निवाना बहुत कढ़िन गाम में, और आपका राही तो इसलिए भी बढ़ गया है, कि आप निर्विरों निर्वाचित हो, इसलिए आपका पूरे समाज में आपके वरुसा वेक करती है, तो आपकी जुम्मेदारी बहुत बढ़ गी, आप लोग सब बहुत समयदार हो, बहुत संपन हो, लक्ष्णी की गरफा आपके ही हमेशा से, और आप लोगों में सेवा का जज़गा भी है, लेकिन मेरे दूतीन सुजाओं हो, ति कैसा फंट बना है, जो बहुत में आज के लिए परिशाद ना होना पड़े, इस दिशा में मैश्वरी की गरफा सब्सक्रा के लिए, दूसरा शेत्र है शिक्षा का, मैं देखता हूं कई पर दिभावान बच्चे संसादलों के अभाओं में, बच्चे शिक्षा प्राफ्ट करने से बच्चित रह जाते ह अगर शिक्षा प्राफ्ट करने के लिए दिशाद में रहते हैं तो उन्हें संसादल उपलब दरी होते हैं, तो आप लोगों का यह विदाई पर दिभावान बच्चे पढ़ना चाहते हैं, पढ़ने को आगे बढ़ना चाहते हैं, मैश्वरी समाज के अने ही क्या है, का इंड्रस्टेर सेक्टर के दाब हो, उसमें भी अपना पर्चम ले रहा है, तो उसमें भी आप लूपल दोविका हो जाती है, अपने युवा साथियों का पार दिर्शित करने के लिए, आपका कारेकाल ये शरस्वी हो, आपके कारेकाल जिसरा आउल के अध्यक्षी कारे के समय को अध्यक्न, उसमेशन होआ, और कोवन भाईया जिसनसे लक्ष्टी कुत्रा आपके साथ है, कोई भी तिक्टेश नी नहीं है, और हमारे जैसे वीडिया के साथ ही, आपके साथ ही, जो आपके हर अक्षे काम तो इस शेहर के लोगों के सामने इस प्रदेश के लोगो के रूप में अपने कर्टवियों और दाई दुगा निर्वान पूरी निष्ठा के साथ करूँगा और अपने साथियों के कदम से कदम मिलाकर संगठन को नई उचाइब पर ले जाने के लिए लगातार प्रेद करता रहूँगा जय हिंद जय भारत जय मादा की नव निर्वाचित युवा संगठन की टीम की आज शपत्विदी समारो संपन्न हुआ है इनी सिद्धांतों के साथ हमारे युवा साथ ही कारी करें युवा का उल्टा होता है वायू वायू जिस तेज वेक से प्रभाव को प्रभावित करती है युवाओं को भी अपने उपदेश्चों के साथ में कारी करना होगा समाज को एक रूप में संगधित करने के लिए सभी लोग एक साथ एक जूट होकर कारी करें संगधन में शक्ति होती है पत आपका कोई सा भी हो उस पत की महत्ता उस समय होती है जब आप उस पत के कारी को उस सही तरीके से अपने पत का निर्भान करते हैं हमें आपस में युवाओं को संगटित होकर एक जूट होकर कारी करना होगा समाज के लिए कुछ ऐसे नए कारी करना होगा जिससे हमारे नौर जिला महाश्वरी समाज का नाम पूरे भारत वर्ष में हो हमें हमारे महाश्वरी समाज के लिए ही नहीं बलकि अन्य समाज के उन पिडित लोगों के लिए भी कारी करना होगा जो कि किसी ने किसी तरीके से कहीं ने कहीं किसी दुख तकलीप संकट में हमारे पास में मदद मांगने के लिए आते हैं दोस्तों मैं केवल युवाओं के लिए यह कहना चाहूंगा कि रगों में दोड़ने फिरने के तुम नहीं हो कायल अगर आँखी से न टपको तो फिर लहू क्या है और हमें स्वामी विवेगनन की उन शब्दों को याद रखना होगा कि यूथ इस बोन पर नेशनलिटी दोस समाज के लिए हम एक नई दिशा नए कार्य शिक्षा चिकिस्सा स्वास्त के शित्रे में कारी करें और एक जूट होकर कारी करें यही मैं सभी युवाओं से आग्रा करूंगा जय मैश समाज ने एक नया संदेश पूरे समाज के लोगों को दिया है कि हम लोग लड़ने में नहीं कारे करने में विश्वास रखते हैं इसलिए हम लोगों ने निर्विरोध निर्वाचन करवाया है मुझे बहुत अत्यंत खुशी है और इस पूरी युवाटीम को मेरे को एक ही संदेश देना है कि सब मिलके और जितने इंदोर में अच्छे अजार परिवार हैं में से हर घर में से एक एक युवा को निकाल कर और साथ में अगर जोड़के और उस काम को आगे बढ़ाएंगे तो उसका आनंद सोगुना हो जाएगा तो मैं सभी युवाओं को बहुत-बहुत बदाई देता हूं जितने नव निर्वाचित जितने भी पता दिकारी है उन मैं सभी महश्वरी समाज के सभी गणों को सभी सदस्यों को साधर नमन करता हूं जो हमको सेवा को सेवा का मोका हमें दिया गया हम सभी मिलकर और निर्विरोज चुना हुए संगठित होके चुना हुए कि सभी एक साथ वर्किंग करें कंदे से कंदा मिला के साथ में काम करे हम सभी साथी हमारी सेवा के लिए अगरिम रहेंगे समाज सेवा के लिए डेश की सेवा के लिए सभी एक साथ यूवा संगठन इंदोर जिला महेस्वरी यूवा संगठन काफी सक्षम और अच्छे तरीके से कारी करता रहा है लगातार पिछले चार वरसों से में इसका अध्यच्छ था और मेरे कारिकाल में काफी सारे काम हुए और उसी को आगे बढ़ाने का प्रंड लिया है भाई संजे जी लोहिया और उनकी पूरी टीम ने संजे भाई के साथ कदम से कदम मिला कर चलने वाली पूरी टीम है जिसमें चार्टेड अकाउंटेंड, साफ्ट्वेर इंजिनियर और कहीं तरह के बड़े व्यापार करने वाले बिजनेसमेन पहली बार कम उम्र में 30 साल की उम्र और 28 साल की उम्र में इस संगटन से जुड़े हैं यह हमारे लिए बड़ी खुसी का विशे है हमने पिछले बार सदस्यता अभियान चलाया था जिसमें लगबग इंदोर जिले से 3000 युवा साथ्यों को हमने हमारे इस संगटन से जोड़ा था और उसका हम आने वाले समय में केसे फायदा लेंगे यह संजेविया के पास एक अच्छी प्लानिंग है जो कि इन्होंने कही बार अपने चुनावी केंपेंड में लोगे के बीच में जाकर जिक्र किया है और आने वाले समय में कई सारी योजना हैं जो कि रोजगार सिक्षा और व्यापार से जुड़ी हुई है जिसको की संजेविया लगातार आगे बढ़ाएंगे इसी में उम्मीद करता हूँ जी बिल्कुल जाप फेर का आयजन मेरे कारिकाल में ही एक हमारी मात्वा कांग्षी योजना थी जिसको की कोरोना काल में हमने कुछ समय के लिए आगे बढ़ाया था अब उसकी जिम्मेदारी संजेविया ने काफी समय पहले ही ओड ली है हाला कि संजेविया लगातार इस छेतर में कार करते रहे हैं जैसे ही किसी तरह की कोई सोशल मीडिया के माध्यम से सूशना मिलती है कि इसको रोजगार चाहिए इसको सिक्चा चाहिए संजेविया हर्दम आगे रहते हैं इस तरह की कारेप्रणाली के हमारे भाई संजेविय और पूरी टीम इसी तरह आगे बढ़ती रहे मेरी यही शुब काम ना अति शिक्र इंदोर जिला माहिश्वरी युगा संटन के बेनर तले एक जौब पेर लगाया जा रहा है जिसमें हम माहिश्वरी समाज की युवाओं को अति शिक्र रोजगार दिलाने का पूरा-पूरा प्रयास करें आज जो शपद विदी समार हुआ है क्या के रहे हैं आज सभी साथियोंने शपद विदी ली है और उन पर पूर्ण विश्वास करता हूं कि उन्होंने जो चुना और निर्विरोद हुए और इसके साथ साथ ही सबसे आज जो इंपोर्टेंट बात रही कि आज हमारे जो प्रैस क्लब अज्यक्षी अर्विन जी तिवारी जी आया है और सभी को उन्होंने जो निर्वाचित सब्सक्राइब श्रीमत भगवत गीता भेट करी और ता